सुप्रभात बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और घर बैठे ऑनलाइन पढ़ाई का आनंद ले रहे होंगे। आज हम आपको वह चिड़िया जो नामक पाठ का अध्ययन कराएँगे। यह एक कविता है जिसके रचयिता केदारनाथ अग्रवाल जी हैं। इनका जन्म 4 अप्रैल 1911 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के बांदा ज़िले में हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएँ युग की गंगा, नींद के बादल, लोक और आलोक, फूल नहीं रंग बोलते हैं। इनकी मृत्यु 22 जून सन 2000 ईस्वी में हुई थी। प्रस्तुत कविता में कवि ने बताया है कि उसका स्वभाव नीले पंखों वाली एक ऐसी छोटी चिड़िया के स्वभाव से साम्य रखता है जो संतोषी है, अन्य से बहुत प्यार करती है। अर्थात वे अपने आप को उस चिड़िया के समान बताया है जो छोटी छोटी चीज़ों से ही संतोष कर लेती है। यह कविता इस प्रकार है। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जुंडी के दाने, वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जुंडी के दाने, रुच से रस से खा लेती है वह छोटी संतोषी चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। प्यारे बच्चों, कवि ने इन पंक्तियों में नीले पंखों वाली चिड़िया के अन्न के दानों से प्यार तथा संतोषी स्वभाव के बारे में बताया है। कवि कहता है कि वह चिड़िया जिसके पंख नीले हैं, वह अपनी चोंच से जुंडी अर्थात मक्के के दूध से भरे दानों को रुचि से खाती है। उसे इन दूध युक्त दानों का स्वाद बहुत पसंद है। वह चिड़िया छोटी और संतोष करने वाली है। उसे अनाज के दाने अत्यंत प्रिय हैं। बच्चों, आज के पाठ में बस इतना ही। अब कुछ बहुविकल्पीय प्रश्नों के माध्यम से आपका मूल्यांकन किया जाएगा। आपका पहला प्रश्न है, वह चिड़िया जो पाठ के कवि कौन है? आपके ऑप्शंस हैं केदारनाथ अग्रवाल, ख साहिर लुधियानवी, ग कृष्णा सोबती, घ प्रेमचंद।
आपका सही उत्तर है केदारनाथ अग्रवाल। आपका अगला प्रश्न है, चिड़िया रुच से रस से क्या खा लेती है? आपके ऑप्शंस हैं चावल के दाने, ख गेहूं के दाने, ग दूध भरे जुंडी के दाने, घ जामुन के फल। आपका सही उत्तर है दूध भरे जुंडी के दाने। आपका अगला प्रश्न है, चिड़िया के पंख किस रंग के हैं? आपके ऑप्शंस हैं क काले, ख नीले, ग लाल, घ पीले। आपका सही उत्तर है नीले। आपका अगला प्रश्न है, चिड़िया स्वयं को छोटी संतोषी कहती है क्योंकि? आपके ऑप्शंस हैं क वह छोटी छोटी चीज़ों से ही संतोष कर लेती है, ख वह जो बाजरे के दाने खाकर ही संतोष कर लेती है, ग वह यह मानकर संतोष कर लेती है कि वह छोटी है, घ वह केवल चोंच मारकर खा लेती है। आपका आपका सही उत्तर है वह छोटी छोटी चीज़ों से ही संतोष कर लेती है। अब प्रश्न अभ्यास के प्रश्न। लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर एक, चिड़िया को अन्य से क्यों प्यार है? प्रश्न नंबर दो, तुम्हें कविता का कोई और शीर्षक देना हो तो क्या शीर्षक देना चाहोगे? उपयुक्त शीर्षक सोचकर लिखिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। इसका शेष भाग अगले वीडियो में होगा।